क्या आप जानते हैं कि बैंक या पोस्ट ऑफिस में रखा आपका पैसा कितना सुरक्षित है? जिस तरह से बैंक में सेविंग अकाउंट होता है, एफडी होती है, आरडी अकाउंट होता है, सेम उसी तरह से पोस्ट ऑफिस में भी सेविंग अकाउंट खुलवाए जाते हैं, एफडी होती है, आरडी अकाउंट होता है। जब भी हम कहीं इन्वेस्टमेंट करते हैं तो हम मेनली दो चीज़ें देखते हैं कि हमारा पैसा कितना सिक्योर है वहाँ पर और दूसरा कि हमें रिटर्न्स कितने मिलेंगे अपने इन्वेस्टमेंट पर। अगर बैंक दिवालिया हो जाता है या बैंक बंद हो जाता है तो आपका पैसा कितना सिक्योर है, क्या वो आपको वापस मिलेगा? जितने की भी आपने एफडी करवाई हुई है या जो भी आपके सेविंग अकाउंट में पड़ा हुआ है, क्या वो पूरा पैसा आपको वापस मिलेगा? वो पूरी तरह से सिक्योर है? इसी तरह से पोस्ट ऑफिस के केस में भी आपका पैसा कितना सिक्योर है, आज के वीडियो में हम कम्प्लीटली डिस्कस करने वाले हैं, तो बने रहिएगा हमारे चैनल के साथ। सबसे पहले हम सिक्योरिटी की बात करते हैं। बैंक में हमारा जो भी पैसा जमा है उस पर हमें इंश्योरेंस कवर मिलता है। जितने भी नेशनलाइज बैंक्स हैं या प्राइवेट बैंक्स हैं वो सब आरबीआई के अंडर में आते हैं और डीआईसीजीसी एक इंश्योरेंस कॉरपोरेशन है जो कि गवर्नमेंट की ही एक बॉडी है और ये कॉरपोरेशन हमें इंश्योरेंस कवर देता है हमारे पैसे पर जो भी हमारा बैंक के अंदर डिपॉजिट है। पहले ये लिमिट एक लाख रुपए थी, यानी कि अगर बैंक दिवालिया हो जाता है या बैंक बंद हो जाता है तो आपको एक लाख रुपए मिलेगा, चाहे आपका बैंक के अंदर पाँच लाख रुपया जमा हो। लेकिन अब इस कवर को बढ़ाकर पाँच लाख रुपए कर दिया गया है, तो पाँच लाख रुपए तक आपका पैसा सिक्योर है। इन केस बैंक दिवालिया हो जाता है या फिर बैंक बंद हो जाता है तो आपको पाँच लाख रुपए तक का इंश्योरेंस कवर मिल जाता है। जैसे कि मान लेते हैं कि बैंक में आपके चार लाख रुपए जमा हैं तो आपको चार लाख रुपए पूरे मिल जाएंगे। लेकिन अगर बैंक में आपके आठ लाख जमा हैं तो आपको सिर्फ पाँच लाख रुपए ही मिलेंगे और तीन लाख का आपका नुकसान हो जाएगा। अगर एक ही बैंक की अलग-अलग ब्रांचों में आपने पैसा जमा किया हुआ है तो सिर्फ पाँच लाख रुपए का ही आपको यहाँ पर कवर मिलेगा। लेकिन अगर आपने अलग-अलग बैंकों में अपना पैसा जमा किया हुआ है और वो सभी बैंक दिवालिया हो जाते हैं या बंद हो जाते हैं तो हर एक बैंक आपको पाँच लाख रुपए का कवर देता है। इसलिए अपने पैसे को हमेशा डाइवर्सिफाइड रखिए, एक ही बैंक के अंदर सारा पैसा मत रखिए, पाँच लाख तक ही आपका पैसा यहाँ पर सिक्योर है। अगर हम बात करते हैं पोस्ट ऑफिस की, तो पोस्ट ऑफिस पूरी तरह से सेंट्रल गवर्नमेंट के अंडर में आता है और इन केस पोस्ट ऑफिस बंद हो जाता है तो पोस्ट ऑफिस के अंदर आपका जितना भी पैसा है वो पूरा पूरा सिक्योर है और पूरा इंश्योरेंस कवर आपको उसके ऊपर मिलता है। जैसे कि मान लेते हैं कि आपने एनएससी करवाई हुई है या आपका सुकन्या समृद्धि योजना में पैसा है या फिर आपने सेविंग अकाउंट खुलवाया हुआ है या फिर आपने एफडी बनवाई हुई है पोस्ट ऑफिस में, तो यहाँ पर आपको एक भी रुपए का नुकसान नहीं होता है। जितना भी पैसा आपने पोस्ट ऑफिस में लगाया हुआ है वो पूरी तरह से आपको वापस मिल जाता है, पूरी तरह से सिक्योर है। तो सिक्योरिटी की अगर हम बात करें तो यहाँ पर पोस्ट ऑफिस ज़्यादा सिक्योर हैं इन कंपैरिजन टू बैंक्स। लेकिन अगर हम रिटर्न्स की बात करते हैं तो एफडी पर इस समय बैंक्स चार परसेंट से लेकर के साढ़े सात परसेंट तक का इंटरेस्ट रेट दे रहे हैं। पोस्ट ऑफिस में जाएंगे तो ये थोड़ा बहुत कम है, यहाँ पर एक परसेंट या आधे परसेंट का डिफरेंस रहता है। तो अकॉर्डिंगली आप यहाँ पे चूज़ कर सकते हैं कि आपको बैंक में डिपॉजिट्स रखने हैं या फिर पोस्ट ऑफिस में डिपॉजिट्स रखने हैं। पोस्ट ऑफिस में क्या रेट्स चल रहे हैं अगर आप वो चेक करना चाहते हैं तो आपको इंडिया पोस्ट की इस वेबसाइट पर आ जाना है। ये है India post dot G O V dot in. यहाँ पर आपको इंटरेस्ट रेट्स पता चल जाएंगे। यहाँ पर नीचे स्क्रॉल करेंगे तो आपको मिलेगा इंटरेस्ट रेट्स, यहाँ पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर आपको सभी तरह के डिपॉजिट्स के रेट्स पता चल जाएंगे। One year time deposit six point nine percent का रेट है, two year time deposit seven percent का इंटरेस्ट रेट है, three year time deposit seven percent का रेट है, पाँच साल के टाइम डिपॉजिट पर साढ़े सात परसेंट का रेट है। इस तरह से आपको यहाँ पर काफ़ी सारे सीनियर सिटीजन सेविंग स्कीम का भी रेट मिलेगा, पीपीएफ का, एनएससी का, सारे इंटरेस्ट रेट्स आपको यहाँ से मिल जाएंगे। अकॉर्डिंगली आप कंपेयर कर सकते हैं आपको कौन से बैंक में एफडी करवानी है तो आप उस पर्टिकुलर बैंक के रेट्स चेक कर सकते हैं, साथ में आप पोस्ट ऑफिस के रेट्स भी चेक कर सकते हैं। पोस्ट ऑफिस में आपका पैसा ज़्यादा सिक्योर है और अगर आपको in comparison to bank post office में ज़्यादा इंटरेस्ट रेट मिल रहा है तो पोस्ट ऑफिस आपके लिए ज़्यादा सिक्योर रहते हैं। तो यहीं पर हम अपना वीडियो एंड करते हैं, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। इस चैनल पर हम आपके लिए इन्वेस्टमेंट, सरकारी योजनाएं, फाइनेंस रिलेटेड काफ़ी सारे अच्छे अच्छे वीडियोस लेकर आते रहेंगे। So thank you so much for watching this video. Stay safe and healthy. Bye bye.